सात फीट पाँच इंच लंबाई, 110 किलो वजन, इक्यासी किलो का भारी भरकम भाला और छाती पर बहत्तर किलो वजनी कवच। दुश्मन भी जिनके युद्ध कौशल के कायल थे, जिन्होंने मुगल शासक Akbar का भी घमंड चूर चूर कर दिया। तीस सालों तक लगातार कोशिश के बाद भी Akbar उन्हें बंदी नहीं बना सके। ऐसे वीर योद्धा maharana pratap का जन्म 9 मई 1540 ईस्वी को राजस्थान के कुंभलगढ़ दुर्ग में हुआ था। उनके पिता का नाम महाराणा उदय सिंह और माता जीवत कंवर थी। वे महाराणा सांगा के पुत्र थे। maharana pratap को बचपन में सभी की का नाम लेकर पुकारा करते थे। राजपुताना राज्यों में मेवाड़ का अपना एक विशिष्ट स्थान है, जिसमें इतिहास के गौरव बप्पा रावल, खुमान प्रथम, महाराणा हमीर, महाराणा कुंभा, महाराणा सांगा, उदय सिंह और वीर शिरोमणि maharana pratap ने जन्म लिया। maharana pratap उदयपुर मेवाड़ में सिसोदिया राजवंश के राजा थे। उनके कुल देवता एकलिंग महादेव थे। मेवाड़ के राणाओं के आराध्य देव एकलिंग महादेव का मेवाड़ के इतिहास में बहुत महत्व है। एकलिंग महादेव का मंदिर उदयपुर में स्थित है। मेवाड़ के संस्थापक बप्पा रावल ने आठवीं शताब्दी में इस मंदिर का निर्माण करवाया था और एकलिंग की मूर्ति की प्रतिष्ठा स्थापित की थी। प्रताप के काल में दिल्ली में मुगल सम्राट Akbar का शासन था, जो भारत के सभी राजाओं महाराजाओं को अपने अधीन कर मुगल साम्राज्य की स्थापना कर इस्लामिक परचम को पूरे हिंदुस्तान में फहराना चाहता था। तीस वर्षों के लगातार प्रयास के बावजूद maharana pratap ने Akbar की अधीनता स्वीकार नहीं की, जिसकी आस लिए ही वह इस दुनिया से चला गया। maharana pratap ने भगवान एकलिंग जी की कसम खाकर प्रतिज्ञा ली थी कि जिंदगी भर उनके मुख से Akbar के लिए सिर्फ तुर्क ही निकलेगा और वे कभी Akbar को अपना बादशाह नहीं मानेंगे। Akbar ने उन्हें समझाने के लिए चार बार शांति दूतों को अपना संदेशा लेकर भेजा भी था, लेकिन maharana pratap ने Akbar के हर प्रयास और प्रस्ताव को नामंजूर कर दिया। maharana pratap के पास उनका सबसे प्रिय घोड़ा चेतक था। maharana pratap जिस घोड़े पर बैठते थे वह घोड़ा दुनिया के सर्वश्रेष्ठ घोड़ों में से एक था। ऐसा कहा जाता है कि maharana pratap तब बहत्तर किलो का कवच पहनकर इक्यासी किलो का भाला अपने हाथ में रखते थे। भाला, कवच और ढाल तलवार सबका वजन कुल मिलाकर दो सौ आठ किलो था। राणा दो सौ आठ किलो वजन के साथ युद्ध के मैदान में उतरते थे। सोचिए तब उनकी शक्ति क्या ही रही होगी।
maharana pratap के राज्याभिषेक की अगर बात की जाए तो उनका राज्याभिषेक गोगुंदा में हुआ था। युद्ध की विभीषिका के बीच राणा उदय सिंह ने चित्तौड़ त्याग कर अरावली पर्वत पर डेरा डाला और वहां उदयपुर के नाम से नया नगर बसाया, जो कि उनकी राजधानी भी बना। उदय सिंह ने अपनी मृत्यु के समय भटियानी रानी के प्रति आसक्ति के चलते अपने छोटे पुत्र जगमल को गद्दी सौंप दी, जबकि प्रताप ज्येष्ठ पुत्र होने के कारण स्वाभाविक रूप से उत्तराधिकारी थे। उदय सिंह के फैसले का उस समय सरदारों और जागीरदारों ने भी विरोध किया था। दूसरी ओर मेवाड़ की प्रजा भी maharana pratap से लगाव रखती थी। जगमल को गद्दी मिलने पर जब जनता ने विरोध किया और निराशा उत्पन्न हुई, इसके चलते राजपूत सरदारों ने मिलकर 1 मार्च 1576 को maharana pratap को मेवाड़ की गद्दी पर बैठाया। इस घटना से जगमल उनका शत्रु बन गया और Akbar से जा मिला। महाराणा के मेवाड़ की राजधानी उदयपुर थी। उन्होंने 1568 से पंद्रह सौ सत्तानवे ईस्वी तक यहाँ पर शासन किया। उदयपुर पर यवन तुर्क आसानी से हमला कर सकते थे। ऐसा विचार कर तथा सामंतों की सलाह से प्रताप ने उदयपुर छोड़कर कुंभलगढ़ और गोगुंदा के पहाड़ी इलाकों को अपना केंद्र बनाया। जगमल नाराज होकर बादशाह Akbar के पास चला गया और बादशाह ने उसको जहाजपुर का इलाका जागीर में प्रदान कर अपने पक्ष में कर लिया। इसके पश्चात बादशाह ने जगमल को सिरोही राज्य का आधा राज्य प्रदान कर दिया। इस कारण जगमाल की सिरोही की राजा सुल्तान देवड़ा से भी दुश्मनी हो गई और अंत में सन पंद्रह सौ तिरासी में हुए युद्ध में जगमाल मारा गया। जिस समय maharana pratap ने मेवाड़ की गद्दी संभाली, उस समय राजपुताना बेहद नाजुक दौर से गुजर रहा था। बादशाह Akbar की क्रूरता के आगे राजपुताना के कई राजाओं ने अपने सिर झुका दिए थे। कई वीर प्रतापी राजवंशों ने, उत्तराधिकारियों ने अपनी कुल मर्यादा का सम्मान भुलाकर मुगलिया वंश से वैवाहिक संबंध स्थापित कर लिए थे। कुछ स्वाभिमानी राजघरानों के साथ ही maharana pratap भी अपने पूर्वजों की मर्यादा की रक्षा हेतु अटल थे और इसीलिए तुर्क बादशाह Akbar की आंखों में वे सदैव खटका करते थे। मेवाड़ को जीतने के लिए Akbar ने कई प्रयास किए। अजमेर को अपना केंद्र बनाकर Akbar ने प्रताप के विरुद्ध सैनिक अभियान शुरू किए। maharana pratap ने कई वर्षों तक मुगलों के सम्राट Akbar की सेना के साथ संघर्ष किया। प्रताप की वीरता ऐसी थी कि उनके दुश्मन भी उनके युद्ध कौशल के कायल थे। उदारता ऐसी कि दूसरों की पकड़ी गई मुगल बेगमों का सम्मानपूर्वक उनके पास वापस भेज दिया जाता था।
अपनी विशाल मुगलीय सेना, बेमिसाल बारूद खाने, युद्ध की नवीन पद्धतियों के जानकारों से युक्त सलाहकारों, गुप्तचरों की लंबी फहरिस्त, चालबाजी के उपरांत भी जब Akbar maharana pratap को झुकाने में असफल रहा तो उसने आमेर के महाराजा भगवान दास के भतीजे मान सिंह को विशाल सेना के साथ डूंगरपुर और उदयपुर के शासकों को अधीनता स्वीकार करने हेतु विवश करने के लक्ष्य से भेजा। मान सिंह की बुआ जोधाबाई यानी कि हरकाबाई का विवाह भी Akbar से हुआ था। मान सिंह की सेना के समक्ष डूंगरपुर के राज्य अधिक प्रतिरोध नहीं कर सका। इसके बाद मान सिंह maharana pratap को समझाने हेतु उदयपुर पहुंचे। मान सिंह ने उन्हें Akbar की अधीनता स्वीकार करने की सलाह दी, लेकिन प्रताप ने दृढ़तापूर्वक अपनी स्वाधीनता बनाए रखने की घोषणा की और युद्ध में सामना करने की घोषणा भी कर दी। मान सिंह के उदयपुर से खाली हाथ आ जाने को बादशाह ने करारी हार के रूप में लिया। अपनी विशाल मुगलीय सेना को मान सिंह और आसफ खां के नेतृत्व में मेवाड़ पर आक्रमण करने के लिए भेज दिया। आखिरकार 30 मई सन 1576 को प्रातःकाल में हल्दी घाटी के मैदान में भयंकर युद्ध छिड़ गया। मुगलों की विशाल सेना टिड्डी दल की तरह मेवाड़ी भूमि की ओर उमड़ पड़ी। उसमें मुगल राजपूत पठान योद्धाओं के साथ जबरदस्त तोपखाना भी था। Akbar के प्रसिद्ध सेनापति महावत खां, आसफ खां मान सिंह के साथ शहजादा सलीम भी इस मुगल वाहिनी का संचालन कर रहे थे, जिनकी संख्या इतिहासकार 18,000 से 1 लाख के बीच में बताते हैं। इस युद्ध में प्रताप ने अभूतपूर्व वीरता और साहस से मुगल सेना के दांत खट्टे कर दिए और Akbar के सैकड़ों सैनिकों को मौत के घाट उतार दिया। विकट परिस्थिति में झाला सरदार मान सिंह ने अपना मुकुट और छत्र अपने सिर पर धारण कर लिया। मुगलों ने उसे ही प्रताप समझ लिया और उसके पीछे दौड़ पड़े। इस प्रकार उन्होंने राणा को युद्ध क्षेत्र से निकल जाने का अवसर प्रदान कर दिया। इस असफलता के कारण Akbar को बहुत गुस्सा आया। उसी दौरान Akbar शिकार के बहाने इस क्षेत्र में अपने सैन्य बल सहित पहुंचे और अचानक ही maharana pratap पर धावा बोल दिया। प्रताप ने तत्कालीन स्थितियों और सीमित संसाधनों को समझकर स्वयं को पहाड़ी क्षेत्रों में स्थापित किया और लघु तथा छापामार युद्ध प्रणाली के माध्यम से शत्रु सेना को हतोत्साहित कर दिया। बादशाह ने स्थिति को भांप कर वहां से निकलने में ही अपनी समझदारी समझी। एक बार के युद्ध में maharana pratap ने अपने धर्म का परिचय दिया और युद्ध में एक बार शाही सेनापति मिर्जा खान के सैन्य बल ने जब समर्पण कर दिया तो उसके साथ शाही महिलाएं भी थी। maharana pratap ने उन सभी के सम्मान को सुरक्षित रखते हुए आदरपूर्वक मिर्जा खान के पास सभी महिलाओं को पहुंचा दिया। हल्दी घाटी के युद्ध में करीब 20,000 राजपूतों को साथ लेकर maharana pratap ने मुगल सरदार राजा मान सिंह के 80,000 की सेना का सामना किया था।
इसमें Akbar ने अपने पुत्र सलीम को युद्ध के लिए भेजा था। जहांगीर को भी मुंह की खानी पड़ी और वह भी युद्ध का मैदान छोड़कर भाग गया था। बाद में सलीम ने अपनी सेना को एकत्रित कर फिर से maharana pratap पर आक्रमण किया और इस बार भयंकर युद्ध हुआ। इस युद्ध में maharana pratap का प्रिय घोड़ा चेतक घायल हो गया था। राजपूतों ने बहादुरी के साथ मुगलों का मुकाबला किया, परंतु मैदानी तोपों तथा बंदूकधारियों से सुसज्जित शत्रु की विशाल सेना के सामने समूचा पराक्रम निष्फल हो रहा। युद्ध भूमि पर उपस्थित बाईस हजार राजपूत सैनिकों में से केवल आठ हजार जीवित सैनिक युद्ध भूमि से किसी प्रकार बचकर निकल पाए। maharana pratap को जंगल में आश्रय लेना पड़ा। maharana pratap का हल्दी घाटी के युद्ध के बाद का समय पहाड़ों और जंगलों में व्यतीत हुआ। अपनी गुरिल्ला युद्ध नीति द्वारा उन्होंने Akbar को कई बार मात दी। maharana pratap चित्तौड़ छोड़कर जंगलों में रहने लगे। महारानी सुकुमार राजकुमारियां और कुमार घास की रोटियां और जंगल के पोखरों के जल पर ही किसी प्रकार जीवन व्यतीत करने को बाध्य हुए। अरावली की गुफाएं ही अब उनका आवास थी और वहां की शिलाएं ही उनकी सैया थी। मुगल चाहते थे कि maharana pratap किसी तरह Akbar की अधीनता स्वीकार कर ले और दीन इलाही धर्म अपना ले। इसके लिए उन्होंने maharana pratap तक कई प्रलोभन संदेश भी भिजवाए, लेकिन maharana pratap अपने निश्चय पर अड़िग रहे। प्रताप राजपूतों की आन का वह सम्राट है जो हिंदुत्व का वह गौरव सूर्य इस संकट त्याग तप पे अडिग रहा। कई छोटे राजाओं ने maharana pratap से अपने राज्य में रहने की गुजारिश की, लेकिन मेवाड़ की भूमि को मुगल आधिपत्य से बचाने के लिए maharana pratap ने प्रतिज्ञा की थी कि जब तक मेवाड़ आजाद नहीं होगा वे महलों को छोड़कर जंगलों में निवास करेंगे, स्वादिष्ट भोजन को त्याग देंगे, कंदमूल और फलों से ही पेट भरेंगे, लेकिन Akbar का आधिपत्य कभी भी स्वीकार नहीं करेंगे। जंगल में रहकर ही maharana pratap ने भीलों की शक्ति को पहचान कर छापामार युद्ध पद्धति से अपने अनेक बार मुगल सेना को कठिनाइयों में डाल दिया। प्रताप साधन सीमित होने पर भी दुश्मन के सामने सर नहीं झुकाए। बाद में मेवाड़ के गौरव भामाशाह ने महाराणा के चरणों में अपनी समस्त संपत्ति रख दी। भामाशाह ने 20 लाख अशरफियां और 25 लाख रुपए महाराणा को भेंट में प्रदान किए। महाराणा इस प्रचुर संपत्ति से पुनः सैन्य संगठन में लग गए। इस अनुपम सहायता से प्रोत्साहित होकर महाराणा ने अपने सैन्य बल का पुनर्गठन किया तथा उनकी सेना में नवजीवन का संचार भी इससे हुआ। महाराणा ने पुनः कुंभलगढ़ पर अपना कब्जा स्थापित करते हुए शाही फौजों द्वारा स्थापित थानों और ठिकानों पर अपना आक्रमण जारी रखा। मुगल बादशाह Akbar ने एक और विशाल सेना शाहबाज खान के नेतृत्व में मेवाड़ भेजी। इस विशाल सेना ने कुछ स्थानीय मदद के आधार पर कुंभलगढ़ और केलवाड़ा पर कब्जा कर लिया तथा गोगुंदा और उदयपुर क्षेत्र में लूटपाट की।
ऐसे में maharana pratap ने विशाल सेना का मुकाबला जारी रखते हुए अंत में पहाड़ी क्षेत्रों में पनाह लेकर स्वयं को सुरक्षित रखा और चावंड पर पुनः कब्जा कर लिया। शाहबाज खान आखिरकार खाली हाथ पुनः पंजाब में Akbar के पास गया। चित्तौड़ को छोड़कर महाराणा ने अपने समस्त दुर्गों का शत्रु से पुनः उद्धार कर लिया, यानी कि पुनः प्राप्त कर लिया। उदयपुर को उन्होंने अपनी राजधानी बनाया। विचलित मुगलिया सेना के घटते प्रभाव और अपनी आत्मशक्ति के बूते महाराणा ने चित्तौड़गढ़ व मांडलगढ़ के अलावा संपूर्ण मेवाड़ पर अपना राज्य पुनः स्थापित कर लिया। इसके बाद मुगलों ने कई बार maharana pratap को चुनौती दी, लेकिन मुगलों को हमेशा मुंह की खानी पड़ी। आखिरकार युद्ध और शिकार के दौरान लगी चोटों की वजह से maharana pratap की मृत्यु पंद्रह सौ सत्तावन को चावंड में हो गई। तीस वर्षों के संघर्ष और युद्ध के बाद भी Akbar maharana pratap को ना तो बंदी बना सका और ना ही उन्हें झुका सका। महान वो होता है जो अपने देश, जाति, धर्म, संस्कृति की रक्षा के लिए किसी भी प्रकार का समझौता ना करे और सतत संघर्ष करता रहे। ऐसे ही व्यक्ति लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहते हैं और maharana pratap भी लोगों के दिलों में हमेशा जिंदा रहेंगे। इसके साथ ही आज का हमारा ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.